Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे Revolutionary Nationalist के बारे में। पर्सनली मेरा फेवरेट टॉपिक, ठीक है। देखिए समझिए इस चीज को अच्छे से। पिछले Video तक हमने क्या पढ़ा? पिछले Video तक हम लोगों ने देखा कि जो टाइम पीरियड था 1922 से 29 तक का, कोई बड़ा मेजर इवेंट नहीं चल रहा था देश में। जैसे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कॉल ऑफ कर लिया गया था, उसके बाद से 29 तक कोई बड़ा इवेंट नहीं रहा। लेकिन उस बीच में हमारे देश में बहुत कुछ छोटी-छोटी चीजें, छोटी और इंपॉर्टेंट चीजें हो रही थी, ठीक है। तो उन्हीं पूरे इवेंट्स में एक इवेंट या फिर कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं Revolutionary Nationalist जो थे वो अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे थे नेशनल मूवमेंट में, आजादी में, ठीक है। अब सबसे पहले Revolutionary Nationalist जो है उस कैटेगरी को समझना जरूरी है। जो आपका बॉक्स दिया है, बॉक्स में ये डिटेल है ना, it takes a loud voice to make the deaf hear, इंकलाब जिंदाबाद, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या कहना चाहता है वो भी मैं आपको समझाऊंगा। फाइन, अभी देखो समझो क्या है। अभी ऐसा है कि आपने देखा कि History जो है हमारी, ठीक है, जो नेशनल मूवमेंट चला आ रहा है, तो नेशनल मूवमेंट में कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, नेशनल मूवमेंट में पहले जैसे मॉडरेट्स, एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है, फिर उसके बाद में गांधीयन फेज स्टार्ट होता है 1915 के बाद से अगर हम देखें तो ये पूरे टाइम पीरियड में क्या हो रहा था, ये पूरे टाइम पीरियड में कोई मेजर अचीवमेंट्स मिलती नहीं दिख रही थी किसे, यो यंग नेशनलिस्ट जो थे, ठीक है। यंग नेशनलिस्ट को ऐसा लग रहा था कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो आजादी 100 साल और नहीं मिलेगी, ठीक। और उसके बाद में दूसरी चीज क्या हो रही थी कि जैसे आप देखोगे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को जब अब्रप्टली कॉल ऑफ कर लिया गया, लोगों को लग रहा था कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलता रहेगा तो शायद आजादी मिल जाए, लेकिन उसे कॉल ऑफ कर लिया गया। तो कहीं ना कहीं क्या था कि एक कैटेगरी के लोग जो थे, मतलब हमारे जितने भी लीडर्स थे रहे नेशनलिस्ट लीडर, तो एक कैटेगरी के लोगों को ऐसा लगा कि नॉन वायलेंस और इन सारे मैकेनिज्म्स के थ्रू आजादी मिल सकती है, लेकिन बहुत लेट हो जाएगा। और उन्होंने क्या है, उन्होंने फिर जैसे देखा, उन्होंने देखो हर, हर इंसान ने अपना पर्सपेक्टिव, अपनी आइडियोलॉजी रखी। तो जो Revolutionary Nationalist थे उन लोगों ने क्या पर्सपेक्टिव रखा, उन्होंने बोला कि वेस्टर्न कॉलोनियल पावर को वेस्टर्न स्टाइल में ही हराना होगा। वेस्टर्न स्टाइल में कैसे हराना होगा, तो जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन, आप लोगों ने अभी नहीं पढ़ा है फ्रेंच रेवोल्यूशन, क्योंकि अभी आपकी जितनी भी क्लासेस में आप History पढ़ते हैं आपने समझा नहीं है, जाना नहीं है फ्रेंच रेवोल्यूशन को, नाइन्थ में आप पढ़ोगे। लेकिन मैं आपको एक हिंट देता हूं, जैसे कि फ्रांस में मोनार्की को खत्म करके उन्होंने जब अपने आप, मतलब फ्रांस में, अ, डेमो, डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश किया था, तो उस डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करने के लिए रेवोल्यूशन लाया गया, फ्रेंच रेवोल्यूशन, क्रांति आई, लोगों ने वायलेंस को अडॉप्ट किया, लोगों ने हमला किया, ठीक है, बेस्टाइल फोर्ट के ऊपर। तो इस तरह से क्या है कि फ्रांस में एक बार जब रेवोल्यूशन हो, उसके बाद में फिर धीरे-धीरे पूरे यूरोप में वो बात फैली, ठीक है, पूरे यूरोप में कहीं ना कहीं वायलेंस होता था, वायलेंस के बाद में आजादी मिलती थी लोगों को। तो क्या होता है कि जो Revolutionary Nationalist थे उन लोगों ने भी एक सिंपल सटीक सी आइडियोलॉजी दी, एक अपना पॉइंट रखा। क्या पॉइंट रखा, उन्होंने कहा कि ये वेस्टर्न कॉलोनियल पावर है, लातों के भूत है, बातों से नहीं मानेंगे, ठीक है। तो वेस्टर्न कॉलोनियल पावर है, वेस्टर्न स्टाइल में ही समझाना पड़ेगा, जो कि, जो कि क्या था, आर्म्ड रेबेलियन था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उस चीज से इंस्पायर हुए थे, हर इंसान ने अपनी आइडियोलॉजी के हिसाब से काम किया। तो Revolutionary Nationalist ने वो आर्ग्यूमेंट देते हुए उन्होंने बोला कि अब हमें जो आ, क्या कह सकते हैं, बॉम्ब और गन वाले कल्ट को अडॉप्ट करना पड़ेगा, हथियार उठाने पड़ेंगे, तब जाके आजादी मिलेगी, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये स्टेटमेंट मैं आपको बताऊंगा, it takes a loud voice to make the deaf hear, ठीक है। इंकलाब जिंदाबाद, बहरे को सुनना सुनाना है अगर तो आपको एक बड़ा धमाका, एक बड़ी आवाज करना होगी, इंकलाब जिंदाबाद क्यों कहा देखो मैं बताता हूं। तो अब रेवोल्यूशनरी जो लोग थे, जो क्रांतिकारी लीडर्स थे हमारे, कौन थे? बहुत सारे क्रांतिकारी लीडर थे। देखो अभी आप अगर सोच रहे हो कि 1922 से ही ये स्टार्ट हुआ है तो ये मत सोचना, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके पहले भी जैसे चापेकर ब्रदर्स वगैरह बहुत सारे ऐसे दूसरे लीडर्स रहे 22 के पहले भी, मतलब जब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट फेज चल रहा था ना, उस समय पे भी रेवोल्यूशन उठा है, उस समय पे भी रेवोल्यूशनरी लीडर्स इमर्ज होके आए हमारे सामने, ठीक है। तो आप इस गलतफहमी मत लेना कि 1922 के बाद में ही रेवोल्यूशनरी मीन्स को अडॉप्ट किया गया है। Revolution as a part of national struggle, ठीक है, नेशनल मूवमेंट जो है वो बहुत पहले से रहा है, क्लियर। 1857 का रिवॉल्ट क्या था, वो भी एक तरह का रेवोल्यूशन ही था ना, तो वही चीज रहती है। अब देखो रेवोल्यूशनरी में इस टाइम पीरियड में अगर बात की जाए तो revolutionary nationalist such as Bhagat Singh, Chandrashekhar Azad, Sukhdev and others, और भी बहुत सारे थे, and other wanted to fight against the colonial rule and the rich exploiting classes through the revolution of workers and peasants. अब समझना एक एक शब्द, कॉलोनियल रूल के साथ साथ में रिच एक्सप्लॉइटिंग क्लास भी उनके लिए क्या थी, ये भी एक तरह से कॉलोनियल रूल ही है, ठीक है। अब क्या हो रहा था कि हम देख रहे थे हमारे यहाँ जमींदार है वो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं लोगों को, तो ये गलत था, तो उन्होंने इनके अगेंस्ट में भी आवाज उठाई, ठीक है, through a revolution of workers and peasants. और उन्होंने बोला कि रेवोल्यूशन अगर लाना है, क्रांति लाना है अगर, तो क्रांति कौन लेके आएगा, तो यहाँ के वर्कर्स और यहाँ के पीजेंट्स क्रांति लेके आएंगे। इस आइडिया के साथ में पूरा काम चल रहा था रेवोल्यूशनरी नेशनलिस्ट का। अब देखो क्या होता है, तो देयरफॉर दे फाउंडेड, दे में कौन आ जाएगा, तो जैसे चंद्रशेखर आजाद ने ये ऑर्गेनाइजेशन को फाउंड किया था, therefore they founded the Hindustan Socialist Republican Army H S R A in 1928 Firoz Shah Kotla in Delhi. अभी मैं इसके पीछे की कहानी आपको समझाता हूं। देखो एक ऑर्गेनाइजेशन बनी थी हिंदुस्तान सोशलिस्ट, हटा दो, रिपब्लिकन एसोसिएशन, ठीक है। तो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन जो है ये अ, 1922 में बनी थी, ठीक है। तो ये 1922 में ही बन गई थी। कुछ रेवोल्यूशनरी लीडर्स थे जिनका क्या मानना था, ठीक है, जैसे रामप्रसाद बिस्मिल, रामप्रसाद बिस्मिल और उनके और भी जो उनके साथ में कलीग्स थे, तो उन लोगों का ये मानना था कि महात्मा गांधी ने जो कॉल ऑफ किया था मूवमेंट, कौन सा मूवमेंट, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, तो वो सही पॉइंट पे नहीं किया था और उन्होंने बोला कि अब हम अलग तरह से आजादी लेंगे, और उन्होंने तब एक ऑर्गेनाइजेशन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन बना दी थी पहले 1922 में ही। फिर क्या होता है कि बाद में और लीडर्स ज्वाइन करते जाते हैं, तो चंद्रशेखर आजाद जो थे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने उस ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया और 1928 में जो पहले हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन थी उसी एसोसिएशन को फिर से मॉडिफाई करके क्या बनाया, Hindustan socialist Republican association, HSRA, ये एसोसिएशन बनाया गया। एचएसआरए जो बनाई गई तो फिरोज शाह कोटला, ठीक है, दिल्ली में उसकी मीटिंग होती है 1928 में, और वहां पे एक तरह से फॉर्मली एक्सेप्ट किया जाता है कि अब आजादी जो लेके रहेंगे तो वो क्या करेंगे हम, जो भी, जो भी मींस अडॉप्ट करना पड़े, जो भी मींस इन द सेंस लड़के अपना शहीद होके जैसे भी आजादी अचीव करना पड़े। यहीं पे शहीद भगत सिंह ने एक अपनी बहुत कह सकते हैं इन्फ्लुएंशियल स्पीच दी थी, उसमें उन्होंने ये क्लियर बताया था कि फोर्स का इस्तेमाल जब हम कम कब करेंगे, जब हमें हमारी बात बनवाना होगा, किसी को परेशान करने के लिए नहीं, ठीक है। तो देखो आप ये नहीं बोल सकते हो, हिस्ट-, कुछ हिस्टोरियंस ने एक समय तक इन्हें रेवोल्यूशनरी टेररिस्ट की तरह से नाम दिया था, ठीक है, जो कि बाद में हिस्टोरियंस को समझ में आया कि नहीं यार, ठीक है, उनका भी एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा है ना, हम उन्हें नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो वो Revolutionary Nationalist है ना कि रेवोल्यूशनरी टेररिस्ट, ठीक है। अब आगे देखो क्या है, अब आगे क्या है कि ऑन 17 दिसंबर, तो अब ये जो एसोसिएशन बनी थी एचएसआरए, तो ये एसोसिएशन काम पे लग गई अपने, ठीक है। उन्होंने क्या करना स्टार्ट किया, उन्होंने एक तरह से ये काम करना स्टार्ट किया कि लोगों को कहीं ना कहीं आ, मतलब ब्रिटिश रूल जो है, ब्रिटिश राज जो है, तो एक्टिवली दिखना चाहिए कि लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो सीक्रेट सोसाइटीज सीक्रेटली ऑपरेट करते थे, क्योंकि किसी ना किसी तरह के क्राइम में, क्राइम मतलब उस समय पे ब्रिटिश गवर्नमेंट के हिसाब से जो क्राइम होगा। तो अब देखो सोशलिस्ट वर्ड एड किया उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, तो सोशलिस्ट का मतलब क्या है, सोशलिस्ट का मतलब यह है कि वो सभी जो अब जो भी मतलब वेल्थ जनरेट करेंगे तो सभी लोगों में बंटना चाहिए। अब उनके जो भी एक्सपेंसेस होते थे ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के, तो वो क्या करते थे, वो किसी प्राइवेट इंडिविजुअल को टारगेट करके नहीं, वो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी को लूट लेते थे और फिर जो पैसा आता था उससे अपने ऑपरेशंस को कैरी आउट करते थे, ठीक है, आजादी के लिए। पर्सनल गेन कुछ नहीं था, सब आजादी के दीवाने थे यहाँ पे, ठीक है। तो अब क्या होता है, 17 दिसंबर 1928, 17 दिसंबर 1928 के दिन एक इवेंट होता है क्या कि भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद एंड राजगुरु असासिनेटेड सॉन्डर्स। ये सॉन्डर्स कौन है, ठीक है, एक ब्रिटिश ऑफिशियल था। तो ब्रिटिश ऑफिशियल जो था तो इसका असैसिनेशन होता है, ठीक, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद और राजगुरु मिलके ये जो सॉन्डर्स था इसे उड़ा देते हैं, ठीक, सॉन्डर्स को मार दिया जाता है। अब सॉन्डर्स को जब गोली मार दी जाती है तो क्यों मारते हैं ये भी समझो कारण। मारने सॉन्डर्स को नहीं गए थे और वो क्या हो गया, वहां पे मिस इंटरप्रिटेशन हो गया। जेम्स स्कॉट एक ब्रिटिश ऑफिशियल था जिसने क्या किया था, लाठी चार्ज का ऑर्डर दिया था। किसके ऊपर लाठी चार्ज का, तो मैंने आपको पिछले Video में बताया था, थोड़ा सा रिलेट करो मजा आएगा। पिछले Video में मैंने आपको बताया था कि साइमन कमीशन आया था एक, ठीक है। अब वो साइमन कमीशन को हमारे लोगों ने प्रोटेस्ट करके क्या किया था, बोला था गो बैक साइमन, वापस जाओ। क्यों? क्योंकि उसमें कोई इंडियन नहीं था। तो उस प्रोटेस्ट में क्या होता है, शेर ए पंजाब, लॉयन ऑफ पंजाब कौन, लाला लाजपत राय जो थे। तो लाला लाजपत राय के ऊपर क्या होता है, लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय के ऊपर एक मतलब ये मैं वही बता रहा हूँ, उन्होंने सॉन्डर्स को क्यों मारा, तो लाला लाजपत राय की डेथ हो गई थी। क्यों? क्योंकि Saunders was a police officer who was involved in lathi charge that has caused the death of Lala Lajpat Rai. Lala Lajpat Rai की डेथ हो जाती है, क्यों? क्योंकि जो लाठीचार्ज हुआ था उसमें सॉन्डर्स इंक्लूडेड था, बाकी ऑर्डर दिया था जेम्स स्कॉट ने। मारने जेम्स स्कॉट को गए थे, जेम्स स्कॉट नहीं मिला तो सॉन्डर्स को मार दिया, ठीक है, ऑब्जेक्टिव फुलफिल होना चाहिए। तो अब क्या होता है कि इस तरह से जब ये इवेंट हुआ तो ये इवेंट के बाद में, ये इवेंट के बाद में क्या होता है कि अब मर्डर तो कर दिया है, असैसिनेशन तो हो गया है सॉन्डर्स का, तो अब ब्रिटिश ऑफिशियल जो है, जो दूसरी ब्रिटिश पुलिस थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, इन तीनों को ढूंढ रही है, भगत सिंह, आजाद और राजगुरु। तो चंद्रशेखर आजाद तो मतलब लड़ते हुए कड़ी टक्कर देते हुए वो शहीद हुए थे, ठीक है। अब ये लोग क्या कर रहे हैं, क्योंकि मूवमेंट को कैरी आउट करना था, देखो डरे नहीं थे, मूवमेंट को चलाए रखना था, तो एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे थे और प्लानिंग कर रहे थे कि अब आगे क्या करना है। अब क्या हो रहा है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, है ना, ब्रिटिश गवर्नमेंट मैंने बताया चालाक तो थी, तो उन्होंने दूसरी स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करी। उन्होंने क्या किया, जब ये इस तरह से हत्या होती है सॉन्डर्स की, ठीक है, असैसिनेशन होता है, तो सॉन्डर्स के असैसिनेशन के बाद में क्या होता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लाहौर में लोगों को परेशान करना चालू कर दिया, मारना पीटना चालू कर दिया। क्यों? क्योंकि एक तरह से ये हो गया कि भैया यहाँ पे लोग जो हैं आपके कंट्री के जो लीडर्स हैं वो वायलेंट होते जा रहे हैं, तो वायलेंट हो रहे हैं तो बदला हम किससे लेंगे, जनता से लेंगे। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लाहौर में लोगों को परेशान करना चालू कर दिया। अब जब इन लोग Revolutionary Nationalist तक ये खबर पहुंची तो उन्होंने बोला कि यार हमारे कारण लोग क्यों सफर करें, ठीक है, हमारे कारण लोग क्यों सफर करें। और उसी समय पे क्या है, कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल बिल्स भी पास करे थे। कॉन्ट्रोवर्शियल बिल किसने पास करे थे, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। तो उन कॉन्ट्रोवर्शियल बिल्स के अगेंस्ट में क्या था, प्रोटेस्ट करना था। तो उन कॉन्ट्रोवर्शियल बिल्स के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करना था। ये लाहौर में जो गलत हो रहा था, जिसका जिम्मेदारी किसको दी जा रही थी, सॉन्डर्स के मर्डर करने वाले नेशनलिस्ट्स को, ठीक है, Revolutionary Nationalist को, भगत सिंह को, चंद्रशेखर आजाद को, ठीक है। तो जब इन राजगुरु को, तो जब इन लोगों के ऊपर वो जिम्मेदारी आ रही थी या फिर इनके ऊपर वो कलंक लग रहा था, तो उन्होंने बोला क्या कि अब एक और तरीका है जिससे हम क्या कर सकते हैं, अपने अपने ऊपर ये जो कलंक लग रहा है ना, देखो हम तो देश को आजाद करवाना चाहते हैं और कुछ नहीं है। तो उन्होंने बोला इस कलंक को मिटाने का एक तरीका क्या हो सकता है। तो ऑन एट अप्रैल 1929, 1929 8 अप्रैल में क्या होता है, भगत सिंह एंड बटुकेश्वर दत्त, ठीक है, बीके दत्त। तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ये दोनों कहां जाते थे, threw a bomb in central legislative assembly. तो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में वो बम फेंक देते हैं। अब आप बोलोगे तो टेररिस्ट हैं, देखो इंटेंशन देखो, बम क्यों फेंका। सबसे पहला कारण जो रहा बम फेंकने का वो ये रहा कि वो जो अपने ऊपर दाग लग रहा था, ठीक है, कि लाहौर में जो भी गड़बड़ हो रही है वो Revolutionary Nationalist के कारण होती है, ना तो वो सॉन्डर्स को मारते और ना कुछ गड़बड़ होता। तो लाला लाजपत राय जो कि एक तरह से क्या था, एक कह सकते हैं कि रेवोल्यूशनरी लीडर्स के लिए एक इंस्पिरेशन थे, उनकी डेथ हुई तो लोगों को कहीं ना कहीं बदला लेने का तो वो था कि बदला तो लेंगे, ठीक है, तो वो बदला लिया। और दूसरी चीज ये ये जो बॉम्ब फेंका था इन्होंने, तो इस बॉम्ब को फेंकने का कारण समझो क्या है। बॉम्ब ने बॉम्ब फेंकने के बाद में एक भी इंसान की डेथ नहीं हुई है, तो ये बॉम्ब फिर किस तरह का, ये तो दिवाली के फटाके की तरह हो गया एक, ठीक है, जान किसी की नहीं गई है। ये बॉम्ब फेंकने का इंटेंशन ये था कि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट और अरेस्ट खुद सरेंडर भी कर दिया कि हाँ हम, हमें अरेस्ट कर लो, ठीक है। तो ये कहीं से कहीं तक इंटेंशन नहीं था कि किसी को हार्म पहुंचाना है। बॉम्ब फेंकने का कारण यह था सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में कि वो लोगों को बता सके, क्या बता सके, मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट को बता सके कि हम सरेंडर कर रहे हैं। और सरेंडर करने के साथ साथ में जो टाइटल आपने देखा था, टाइटल क्या था, the aim as their leaflet explained, ठीक है, समझना। उन्होंने बॉम्ब के साथ में एक लीफलेट, एक, एक, एक पर्चा भी फेंका अपना। उस पर्चे में क्या लिखा है, दी एक्सप्लेन्ड, एम क्या है, aim was not to kill but to make the deaf hear, ठीक है, जो बहरा है उसे वो सुन सके, ये उनका क्या है मकसद है कि बम फूटेगा तब तो सुनाई देगा बहरे लोगों को। बहरा लोग किसे कहा गया है यहाँ पे, ठीक है, डीफ जो होते हैं बहरा किसे कहा गया है, ब्रिटिश गवर्नमेंट को, क्योंकि वो डिमांड नहीं सुन रही थी इंडिया की, ठीक है। And to remind the foreign government of its callous exploitation, ठीक है, कॉलियस एक्सप्लॉयटेशन मतलब जो एक्सप्लॉइट कर रही है उन्हें वो, ठीक है, गलत तरह से जो, तो उस चीज का एहसास दिलाना है। ये ऑब्जेक्टिव था बॉम्ब फेंकने का, ना कि किसी को मारने का, ना किसी की डेथ हुई। और उन्होंने अपने आप को क्या कर दिया, अपने आप को उन्होंने सरेंडर कर दिया, बोल दिया कि अरेस्ट कर लो। अब यहां से Revolutionary Nationalist ने दूसरी स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करी, क्योंकि उन्होंने देखा कि वायलेंस में, देखो ऐसा जरूरी नहीं कि उन्होंने सिर्फ वायलेंस को अडॉप्ट करा, उन्होंने देखा कि यार वायलेंस के कारण लोग परेशान हो रहे थे, लाहौर के लोगों को ये ब्रिटिश गवर्नमेंट परेशान कर रही, तो उन्होंने बोला कि आप हमें अरेस्ट कर लो, ठीक है, हमें अरेस्ट कर लो। उल्टा ट्रायल चल रहा था उनके ऊपर सॉन्डर्स के मर्डर केस का, ठीक है, तो वो जो ट्रायल चलता रहा चलता रहा, उसमें तीन लोगों को क्या सजा सुनाई गई, कौन कौन, तो Bhagat Singh, Sukhdev, Rajguru. They were executed on March 23, March 23 1931, 1931 March 23 में भगत सिंह, सुखदेव, ठीक है, और राजगुरु, इनको फांसी की सजा सुनाई गई थी। और हमारे ये Revolutionary Nationalist शहीद हुए थे इस तारीख पे। और इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, भगत सिंह सिर्फ 23 साल के थे जिस दिन उनकी, जिस दिन मतलब वो फांसी के फंदे पे चूम के उसे क्या हो गए थे, शहीद हो गए थे देश के लिए। तो वो सिर्फ 23 साल के थे, ठीक है। अब देखो बुक के अलग जाके एक बात बताता हूं मैं कि यहां पे हिस्टोरियंस एक कंफ्लिक्ट क्रिएट करते हैं, जैसे जो Revolutionary Nationalist को बहुत ज्यादा सपोर्ट करने वाले नेशनल हिस्टोरियंस है, उनका यह मानना है कि इस टाइम पे महात्मा गांधी लंदन गए हुए थे, आप हायर क्लासेस में और पढ़ोगे तो वो अपनी डिमांड रख सकते थे क्या कि इन लोगों को फांसी की सजा ना देते हुए कुछ और कैपिटल पनिशमेंट को रिड्यूस करके चलो लाइफ इंप्रिजनमेंट दे दो, कुछ भी कर दो। लेकिन लोग ऐसे कहते हैं कि महात्मा गांधी ने नहीं बोला, इनको बचाने की कोशिश नहीं करी। तो तरह तरह की कंफ्लिक्ट्स हैं, तरह तरह की कंट्रोवर्सीज हैं हिस्ट्री में। बाकी being a student of history आपको क्या करना है, आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आपको सारे पर्सपेक्टिव्स पता हो, फिर आप क्या करो, आप जिसको भी समझाना चाहो तो दोनों पर्सपेक्टिव से बताओ, ठीक है। मैंने सारी चीजें आपको बता दी है, क्लियर है। So this was all about. तो ये टॉपिक पढ़ाते हुए खून उबलने लगता है, क्लियर। राजगुरु, भगत सिंह, सुखदेव, तो ये हमारे देश के लिए शहीद हुए हैं। तो आप सिर्फ ये नहीं कह सकते हो कि आजादी जो है, तो कहीं ना कहीं इनके द्वारा भी किए गए जो एक्ट्स थे तो उसका एक इंपैक्ट रहा है, नो डाउट, ठीक है। No doubt non violence is the best strategy. क्यों? क्योंकि नॉन वायलेंस रहेगा तो एक लोगों को प्रिंसिपल समझ में आएंगे, लेकिन आप इन्हें भी नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, उनका भी एक बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है, किसी ने देश के लिए अपनी जान गंवाई है, ठीक है, तो वो भी एक नेशनलिस्ट रहे हैं। फाइन, चलो ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। I hope चीजें समझ में आई हैं। अब अगली चीज और समझो कि magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारी चीजें, सारी चीजें मतलब सारे subjects, Hindi, English, maths, science, social science, सब कुछ, सारा सब कुछ अरेंज फॉर्मेट में, वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, ठीक है, जिसे आप क्या कर सकते हो, बहुत आसानी से पढ़ सकते हो। मजेदार बात कि सारे video lectures free of cost available है। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.